राजस्थान में सियासी भूचाल का आधार बने कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व उपमुख्यमंत्री सचिन पायलट अब एक बार फिर अपनी सक्रियता बढ़ाने की रणनीति में जुट गए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, चौंतीस दिन तक कांग्रेस को अपने बागी तेवर दिखाने वाले सचिन पायलट की घर वापसी इसी शर्त पर हुई कि पार्टी में और राजस्थान की राजनीति में उनका कद बढ़ेगा और ये कद आखिरकार कांग्रेस पार्टी किस तरीके से बढ़ाएगी, वो फैसला सामने आ गया है। बहुत जल्द मध्य प्रदेश में 27 सीटों पर उपचुनाव होने हैं और चुनाव की इसी गर्माहट के बीच में सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा और राहुल गांधी अपने प्रत्याशियों का प्रचार करने के लिए मध्य प्रदेश की जमीन पर नहीं पहुंचेंगे, लेकिन सचिन को आगे बढ़ाते हुए एक अहम जिम्मेदारी दी गई है। पायलट मध्य प्रदेश में होने वाले चुनाव में स्टार प्रचारक का जिम्मा संभालेंगे। जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर आपको बता दें, सचिन पायलट ने कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष करते हुए हर जिले में अपनी टीम बनाई थी और अपने समर्थकों का बड़ा धड़ा तैयार किया था। इस बीच प्रदेश अध्यक्ष पद पर उनका कार्यकाल लंबा होने, सत्ता में उनके समर्थकों की ओर हो रही अनदेखी के चलते पायलट ने बगावत का रास्ता पकड़ा। अशोक गहलोत शासन की जड़ें हिलाकर रख दी। हालांकि बहुत जल्द सचिन पायलट को पार्टी हाईकमान ने मना लिया। सचिन की घर वापसी हुई। अब जो जानकारी सामने आ रही है उसके आधार पर आपको बता दें, सचिन पायलट पहुंचने वाले हैं मध्य प्रदेश। ग्वालियर चंबल के अंतर्गत आने वाली संभाग में 16 सीटों में से 9 सीटों पर सचिन पायलट प्रचार करेंगे। 9 सीटों पर कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशियों को जनता के बीच सचिन पायलट पेश करेंगे। फिलहाल जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर आपको बता दें, सचिन पायलट की मांग को देखते हुए उन्हें मध्य प्रदेश की राजनीति में 9 विधानसभा सीटों की प्रचार की जिम्मेदारी संभालने का फैसला पार्टी आलाकमान के द्वारा लिया गया है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।